पूर मिश्रा माही मार रहा है अक्सर आपने यह सुना होगा मैंडरी सिंग धोनी के लिए उनकी मूवी में भी यह था और माही जब भी मैदान पर मारते हैं तो सब लोग यही बोलते हैं माही मार रहा है लेकिन वर्ल्ड कप 2019 के समी फाइनल के बाद से यह लाइने बोलने का मौका ही नहीं मिला लेकिन आप जब माही दे सिंग धोनी आईपिल के लिए तैयारी कर रहे हैं तो फिर से यह लाइने अस्तित्म में आ गयी हैं और इन लाइनों का मैरत बढ़ गया है एक बार फिर से यह लाइने गुंची हैं माही मार रहा है क्योंकि माही ने एक बार फिर से मार रहा है IPL 2020 से पहले टीम इंडिया के पूर्व कफ्तार माहिन डिसिंग धोनी ने चेन नई के चपाउक स्टेडियम में तूफानी पारी खेली है IPL के तेरवे सीजन के लिए प्रैक्टिस करने के दोरान माही ने पाँच गेंदो पर लगातार पाँच छक्के लगाकर सब को चौका दिया ग्राउन पर जितने फैन थे वो यही नारा लगाने लगे माही मार रहा है IPL में चेन नई को तीन बार चेंपियन बनाने वाले धोनी के बल्ले से निकले लगातार पाँच छक्कों ने ये साबित कर दिया कि उनकी काबिलियत पर किसी को कोई शक नहीं है और उनमें अभी वो माददा मौजूद है जिसकी टीम इंडिया को जरूरत है भले ही वो काफी दिनों से क्रिकट से दूर क्यों ना हो लेकिन वो अभी बल्ले बाजी करना भूले नहीं है धाला के लगातार पाँच छक्के जड़ने का वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है इस वीडियो को स्टार स्पोर्ट्स तमिल ने अपने ओफिशियल ट्विट हैंडल से शेयर भी किया है यह दोरान मैदान पर धोनी का सुपर किंग शो दिखाई दिया आईपियल 2020 की शुरुवात 29 मार्च से होने वाली है पहला मुकाबला चेर्नाई सुपर किंग्स और पिछली चैंपियन मुंबई इंडियन्स के बीच ही होगा इससे पहले 38 वर्षिय धोनी चेर्नाई के MH दंबरम स्टेडियम में दो मार्च से अन्यखिलारियों के साथ ट्रेनिंग शुरू कर चुके हैं आपको बता दे धोनी ICC World Cup में न्योजिलेंड के हाथों मिली हार के बाद से क्रिकेट से दूर रहे हैं और उसके बीच में कई बार ये सवाल उठेगी क्या धोनी को सन्यास देना चाहिए लेकिन कई क्रिकेटर्स ने ये भी बोला कि नहीं धोनी में अभी वो माद्दा मौजूद है और वही धोनी एक बार फिर से ये दिखा रहे हैं कि पिछला वाला धोनी जो विंटर्स धोनी था लंबे लंबे छक्के लगाने के लिए जिससे जाना जाता था वो धोनी कहीं नहीं गया वो धोनी अभी मौजूद है और वक्त आने पर धोनी बता देंगे जैसा कि वो प्रैक्टिस मैचेज में बता रहे हैं IPL में भी वो बता देंगे कि धोनी इस बैक